भारतिये जनता पार्टी जब से सरकार में आई हैं उनका एक-एक फैसला देखने अगर आप उसमें आरच्छन के साथ खिलवाड़ हुई है और आरच्छन की जो मूल भावना थी उसके खिलाफ लगातार भारतिये जनता पार्टी काम कर रही है जब से दिल्ली और यूपी की सरकार में आए हैं मैं यह कहूं कि पीडिये परिवार के लोग के साथ धेद्वाव हो रहा है और भारतिये जनता पार्टी नहीं चाहती है कि जो समाज जो बहुजन समाज जो पीडिये परिवार चाहें वो अलफसंकत हों आदिवासी हों आदियावादी हो पिषडे हों दलित हों या अन्ले जातियां जिनको आरच्छन से सम्मान का जीवन जीने का मौका मिलता था उस आरच्छे के साथ लगाता सरकार खिलवार कर रही है जहां तक पिषले चुनाओं में एक कदम बढ़कर के हम सभी लोगों ने मांग की के जाती जनकरना हो और आबादी के हिसाब से हक और सम्मान मिले यही हमारा समिधान कहता है और यही मूल भावना थी मंडल कमिशन की यही बाबा साब चाते थे यही डॉक्टर रामन लोहिया चाते थे यही निताजी का रास्ता रहा यह जो लोग आजकल पत्र लिख रहे हैं या दिखामरी काम कर रहे हैं यह भारती जनता पार्टी को बचाना चाते हैं भारती जनता पार्टी की यह रखवाली करना चाते है क्योंकि उन्हें मैसूस हो गया है कि इधर जागरुक जंता इनके खिलाब मद्दान कर रही है पहला सवाल यह है कि यही लोग आरश्षण को लेकर के जो आज चंता व्यक्तर है लेटरल इंट्री हुई थी तब कहा थे वाइस चंसलर जो अपॉइंट हुए दिल्ली से और उत्तर प्रदेश से जो वाइस चंसलर अपॉइंट हुए है उसमें कहीं PDA परिवार के लोग आपको नहीं दिखाई देंगे दिल्ली की जो central universities है उसमें PDA परिवार के लोग कहीं दिखाई देंगे जो दिल्ली की सबसे prestigious university है जवाला नहरु उनिवस्टी अगर हम उसके नौकणी के आकड़े निकालें तो महाँ पर PDA परिवार के आज तक जब से university बनी है और आज तक 15% भी PDA परिवार नहीं है और यही हालत BHE university की है जहां से प्धानमंती चुन करके जाते हैं तो अगर हम यह दो university का देख लें और वाइस चांसर्स का appointment देख लें और वाइस चांसर्स ने जिनको नौकरी दी है उनके हम आकड़े देख लें तो आप पाएंगे कि इस सरकार में आरेक्षण के साथ खिलबाड़ ही है आरेक्षण की मूल भावना से यह अलग हुए है यह आरेक्षण की पक्षमे नहीं है इस तरिक से समाझ बाती पार्टी व्रक्षण ओपर करने आ रही है लोग है जो भात पाटी को बचाते हैं यह उस दल को बचा रहे हैं जो दल भात जनता पार्टी आरेक्षण के खिलाफ है मैं इंडिया की जीत के लिए बढ़ाई देश के लोग इंडिया की जीत पर खुशी बना रहे है कि समाजवादी पोड़ी ब्रक्षार ऊपर करने जा रहें वह किस तरू अ कहरें मैं करकृरताउं को बढ़ाई देता हूं हे जहाँ वो करड़ लगाएंगे यहां वो पेड लगाएंगे कि उ detatif लगाएंगे तुर बर्गत का पेड ली फिपल का पेड़ कि यहां पेड़ लगा रहे हैं वहीं समाजवादी विचाधारा को भी बहुत मजबूत बनाई कि यह फैसला अभी का नहीं है बात का होगा अभी तो तारीक ही नहीं पता कि चुना कब होगा इसमें बीजेपी को घवराने की जरूत नहीं है बीजेपी हाने जा रही है तो सदन में आप बैठ रहे हैं सदन फुरू हो गया पिछली मुकाबले किस तरीके अगर आप देख रहे हैं बीजेपी के कैस्पिश याद होगा आपको जब उत्तव देश का चुना था तो हम याद दिलाते थे कि साथ लाग बच्चों के परिवा के साथ परिवाड़ है और उसका गड़ित भी बिता देख है कि अगर उस परिवार के सदस्थ्यों को के बना माबाब को जोड़ दें तो तीन गुणा साथ लाक एक और असी लाक परिवार या लोग ऐसे थे या बोट जो प्रभावित सीथे सीथे अभी जो नीट का एक्ज एक्जाम तो नीटन क्लीन हो क्योंकि वो भविस्त के हमारे डॉक्टर बनने जा रहे हैं भविस्त में हमारा स्पास कैसे बहतर रहेगा उसकी जिम्मेदारी उनके कंदे पर होगी यह बीजेपी के लोग अभी से नहीं इनका पुराना इतियाद उठा करके देख लो यह जि तो जब अपॉइंट्मेंट्स हो रहे थे यह तमाम चिठी लिगने वाले कहां थे जो अनिदलों का फैसला होगा और अगर चाहते हैं कोई इस तरह का और यह बात पहले भी कही गए कि डिप्टी स्पीकर विपक्ष्ट को मिलना चीए डिप्टी स्पीकर विपक्ष्ट का ह लगबग चार महीने बाद मोडी के मन की बात आज स्पीकर प्रूब हुआ एक तो ग्यारवा सब्सक्राइब हैं मैंने तुछ को नहीं है कि पीडिये के साथ साथ भारत की जंता से घबरा रही है क्योंकि भारत की जनता जाकरु MIC आज पड़े लिखी लोग हैं जाग्रुक्त लोग हैं सम양 oo अपने अधिकारों को समझे तो और जो अधिकार के साथ खिलवार कर रहा हैं उनके खिलाबों खड़े हुए बिंजेपी ने अभी तक 10 साल में सबसे ज्यादा खिलवार किया उनके अधिकारों को साथ इसलिए बावा साथ भीमरा मेडिकल जी गाक्टर रामनलुया और नेता जी को राता है उसी पे चल करके हम लोगों को यह मिली इस जीत के लिए उत्तरपदेश की जनता का मैं बहुत धन्यवाद देता हूं उत्तरपदेश की समझदा जनता और वो जनता जिसने संभिधान बचाने के लिए मद्दान किया हम उन्हें भरुसा दिलाते हैं कि संभिधान पर कभी भी आ चाएगी तो समाजवादी लो अब भी सरकार को सबूत चाहिए विपक्ष के लोग होंगे तो उनके बिना सबूत के बिना जाज के कारवाई एकिर आप क्या सबूत चाहिए सरकार को सोचिया हर चीज है जो इंग ऑपरेशन हुआ सब बाते साफ आ रही है सबने सुना है और कोई छोटा चैनल नहीं है दे अब बच्चे आरो यारो वाले बैठें बताओं उनके साथ कितना बड़ा भीद्वा हुआ वह अपना पूरा जीवन लगा देते हैं कि उन्हें नौकरी मिल जाए और नौकरी इसलिए चाहते हैं कि उनका जीवन बनेगा उसके यह उनके भविस से जीवन के साथ खिरवार क मैं अपने का करता हूं से थाओंगा कि साथगी साथ मराएं आप जीवन दिन की गोड़ा खिरवार मैं अपने प्रेस की साथियों के धन्यवाद देता हूं